नेनुवा की सब्जी में बस आप एक चीज मिला करके बनाएं इस सब्जी का जो स्वाध है ना कई गुना बढ़ जाएगा तो इसके लिए यहां पे चार नेनुवा मैंने लिया है इसे हम सबसे पहले धोलेंगे उसके बाद इसे छिल लेंगे छिलने के बाद भी हम इसे एक और अब इसे हम छोटे छोटे टुकड़ो में काट लेंगे तो आप चाहें तो इसे इस तरह से गोल टुकड़ो में काट सकते हैं पतले और गोल टुकड़ो में या फिर आप चाहें तो नेनुवा जोयना इसके बीच में इस तरह से कट लगाए और उसके बाद आप इसे छ फ्रहाई रखेंगे गरम होने के लिए और इसमें डालें गे हम दो बड़ा चमच सरसो तेला सरसो तेल में ये सबझी बढ़ियां बह। बह। रिस्टरी बन कर तायर होती है तो सरसो atenção कहीं ही इसuestas प्याज डालएं तो यहांपे एक बड़ी साइज कि प्याज को मैंने लंबे और पत्ले-पत्ले टख्रों में काट लिया है प्याज डालने के बाद अब यह जो प्याज है इसे हमें अच्छे से भुनना है आप चाहे तो इस सबजी में दो प्याज का भी इस्तमाल कर सकते हैं मैंने एक बड़ी साइज के प्याज का इस्तमाल किया है अच्छे से प्याज यहां पे भुन चुका है थोड़ी देर में आप देख सकते हैं बिल्कुल ऐसे ही प्याज को भुनना है हमें अब इस प्याज में हम कट किया हुआ ये जो निनुवा है इसे डाल देंगे मिला देंगे इसे अच्छे से और अब इसमें हम एक चीज मिलाएंगे वो है भिगोया हुआ लाल चना चना डाल करके निनुवा की सबजी बहुत टेस्टी बनती है किसके किसके घर में बनती है ये सबजी मुझे कमेंट करके आप जरूर बताईएगा और अगर नहीं बनती है तो आप इसे बनाकर जरूर ट्राई किजिएगा अपने घर में आप सबको ये जो सबजी है न बहुत पसंद आएगी टेस्टी के साथ साथ ये बहुत ज़ादा हिल्दी है क्योंकि बहुत ही कम तेल में बन करके त्यार हो जाता है ये सब्जी और बहुत ही कम मसाली लगते हैं इसमें डग देंगे और दो मिनट इसे पकने देंगे दो मिनट जब नेनुआ चना पक जायेगा न तब इसमें हम डालेंगे नमक स्वाद अनुसार ध्यान रखें नमक डालते समय कि नेनुआ पकने के बाद इसकी जो क्वांटिटी है वो कम हो जाती है तो उसे हिसाब से हम नमक डालेंगे इसमें मिला देंगे इसे अच्छे से और नमक डाल करके मिलाने के बाद अब इसी के स अब एक चमच में डालेंगे जीरा पॉडर और साथ हम इसके राड़ कर लेंगे मिला दियंगे इन रहती चीजों को अछछे से पार दालेंगे घ्रवास करना अब तक आदंगे इसमें आपको पानी डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि नेनुवा से खुद पानी रिलेज होगा और उसी पानी से चना और नेनुवा सब अच्छे से कुख हो जाएगा तो ढख देंगे और low to medium आच पी जो सब्जी है इसे हम पकाएंगे बिच बिच में ढखन हटाकर आपको इसे चलाना है आपको इसे तब तक पकाना है ढख कर जब तक की जो चना हमने डाला है वो अच्छे से कुख न हो जाए तो चना जब तक कुख होगा तब तक नेनुवा भी बहुत अच्छे से कुख हो जाएगा ढख देंगे इसे और पकने देंगे लगभग यहां पे 15 मिनट हो चुका है यह सब्जी है इसे पकते हुए आप तेक सकते हैं नेनुवा से जो पानी निकला थाना वो सुख चुका है और यहां पे जो चना है ना इसे हम तोड़कर कि चेक कर लेंगे तो यहां पे चना भी बहुत अच्छे से कुख हो गया है और नेनुवा भी पहुत अच्छे से पक चुका है तो सब्जी बन करके बिल्कुल डेडी है हम इसे क्या करेंगे ना कि चमसे इस तरह से थोड़ा दबा देंगे ताकि सब्जी जो है थोड़ा सॉफ्ट हो जाए और बीना ढखके इसे हम दो मिनट के लिए पका लेंगे तो यहां पे सब्जी बिल्कुल ड्रेडी है बन कर बंद कर देंगे फ्लेम और उसके बाद इसे हम गर्मा गर्म सर्फ करेंगे तो आप इसे रोटी पराठो के साथ खा सकते हैं ताल चौल के साथ खा सकते हैं तो जरूर बनाईए का अपने घर में रेसिपी अगर अच्छी लगे आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज वीडियो को लाइक किजेगा ज्यादा सज्यादा इसे शेयर किजेगा और चैनल नहीं है तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से किजिएगा मिलते हैं अगले वीडियो में अलग रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाबाए एंड टेक क्यार